अभी जो लोग नए देख रहे हैं उनसे मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब किया है या नहीं।
नहीं।
तो करना, परेशान हो गए हम लोग ढाई साल से।
खैर अरविंद केजरीवाल की बातों को आप माइंड मत करिएगा। मैं चाहता हूँ कि सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को शेयर करिए अगर आप चाहते हैं कि इस घटना पे, इस सरकार के खिलाफ, केरल, केरल सरकार के खिलाफ, मैडम के खिलाफ जिन्होंने ऑर्डर पास किया है, अपनी पावर का मिसयूज़ किया है, आप ये पूरी वीडियो देखिएगा, इसको शेयर करिएगा अगर आप रोकना चाहते हैं। मैं प्रोटेस्ट का एक तरीका भी बताना चाहता हूँ, आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अब तक कोई प्रोटेस्ट नहीं हुआ, इसके लिए मैं बहुत शौक हूँ कि क्या हो गया। क्या केरल में सारे मुसलमान ही मुसलमान भरे हैं? क्या सारे मार्क्सिस्ट ही मार्क्सिस्ट भरे हैं? क्या सारे cpi वाले ही भरे हैं? एक भी हिंदू नहीं है? अगर एक हज़ार भी हिंदू है तो उसको ये प्रोटेस्ट करना चाहिए। आज छः अक्टूबर है और जो आपको खबर सुनाने जा रहा हूँ वो तीन अक्टूबर की है। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इसमें कोई फर्दर प्रोसीडिंग, कोई खबर, कोई डिबेट, कोई बवाल, कोई प्रोटेस्ट, कोई एक्शन क्यों नहीं लिया गया, ये सारी चीज़ें क्यों नहीं हुई। मैं उसका ही इंतज़ार कर रहा था कोई फर्दर प्रोग्रेस हो, ताकि इस पर झटके में बात ना की जाए, कुछ चीज़ें तथ्य जुटा के उसके ऊपर क्या आ, आगे इम्प्रूवमेंट्स हुए, क्या आगे एक्शन लिया गया, उसके ऊपर भी बात की जाए। तो अभी तक तीन दिन तक कुछ नहीं हुआ, तीन तारीख की घटना है और अगले तीन दिन तक यानी आज तक कुछ नहीं हुआ है। होता तो खबर होती और नेट पे मुझे कुछ नहीं मिला। तो खबर क्या है मैं आपको बता दूं, पता चल गया होगा आपको स्क्रीनशॉट थंबनेल देख के। मतलब आ, Kerala Medical Education Director, पद देखिए कौन सा, पहले तो केरला के medical education director, नाम क्या है मैडम का, Ramla Beevi, B double E V I, Beevi, bans Rakshabandhan in government medical colleges as the festival is Hindu. ये तो चलिए एक हेडलाइन हो गई, और जिस तरीके से लिखा हुआ the festival Hindu, madam का ये कहना है, जब मैडम से पूछा गया क्यों, तो ये मैडम के शब्द हैं कि क्योंकि ये फेस्टिवल हिंदू है, ये सरकारी कॉलेजेस में सेलिब्रेट नहीं किया जा सकता। स्पेसिफिकली जो सरकारी medical colleges हैं, इनका ये कहना है। मैं आपको वो आर्टिकल का वो पोर्शन दिखा देता हूँ जहाँ से जब पूछा गया तो क्या कहा उन्होंने। When asked about the order, Doctor Ramla Beevi said Rakshabandhan is a Hindu festival, और यही ऊपर हेडलाइन में भी लिखा था, and therefore can not be allowed in the medical college. और जब उनसे पूछा गया कि बाकी लोग प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर भी सेलिब्रेट करते हैं, तो उन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया, ऐसा भी यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ पे ये भी खबर लिखी हुई है कि there were instances that some faculty members were forcing students to remove rakhis on the campus. ये स्थिति तब पैदा होती है जब मतलब लोग मुझे फिर से कह देंगे कि मैं समर्थक हो रहा हूँ किसी एक पर्टिकुलर पार्टी का। ये स्थिति तब पैदा होती है जब उस राज्य में भाजपा की सरकार नहीं होती, स्पेसिफिकली भाजपा की, क्योंकि आप महाराष्ट्र में भी देख रहे हैं कोई बहुत अच्छी हालत नहीं है।
लोग अब राजीव गांधी के आगे झुकने लग गए हैं, जिन्होंने चौरासी में क्या करवाया है सबको पता है। लोग उस कांग्रेस पार्टी के आगे झुकने लग गए हैं जिसके ऊपर देश तोड़ने का धर्म के नाम पर इल्ज़ाम लगा हुआ है, बड़े बड़े दंगों का इल्ज़ाम लगा हुआ है, देश को लूटने का इल्ज़ाम लगा हुआ है, उसके साथ मिले हुए हैं। और अभी तो केरल में cpi यानी कि communist party of India Marxist की सरकार है, जिसके सीएम हैं पिनरई विजयन। और मार्क्सिस्ट या मार्क्सिज्म, ये फिलॉसफी, ये आइडियोलॉजी, ये स्पेसिफिकली इस बात के लिए जानी जाती है कि ये नेगेटिव सेकुलरिज्म को प्रमोट करती है। इसका मतलब ये है कि हम किसी भी तरह के संप्रदाय को, धर्म को नहीं मानेंगे। लेकिन यहाँ पे हिपोक्रेसी देखिए, इस आर्टिकल में ये भी कहा जा रहा है कि मैडम के जो ऊपर के लोग हैं, यानी जो सरकार के जो लोग हैं, जो मंत्री हैं इस सरकार के, उनका भी समर्थन है। और बिना समर्थन के ऐसी बात, ऐसी चीज़ नहीं हो सकती। और ये क्यों हुआ केरल में, इसका रीज़न मैंने बता दिया, क्योंकि मार्क्सिस्ट गवर्नमेंट है वहाँ पे, communist गवर्नमेंट है, और communist गवर्नमेंट रिलीजन को नहीं मानते, वो उस आइडिया को ही नकारते हैं, एग्जिस्ट नहीं करता, स्टेट में रिलीजन एग्जिस्ट नहीं करता। लेकिन हाँ, मैं जो हिपोक्रेसी की बात कर रहा हूँ, पहले आप उसको भी देख लीजिए। ये जो साइड में आपको फोटो दिख रही होगी, यही है वो मैडम। ये खुद तो पूरे टाइम हिजाब में रह रही हैं, जैसा फोटो बताती है, देखने में लग रहा है। अगर कहीं भी अपने कार्यालय में बैठी हिजाब में पूरा, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। आप अपना रिलीजियस अवतार अपना सकती हैं, रिलीजियस अटायर में रह सकती हैं, इस्लामिक अटायर में रह सकती हैं, आप वो चीज़ फॉलो कर सकती हैं जो इस्लाम के तहत फॉलो करनी है, लेकिन कोई हिंदू अपनी प्रैक्टिस फॉलो ना कर सके। क्यों? आपके पास दबाने की अगर अथॉरिटी है, दबाने का अगर पावर है, आप सक्षम हैं, उस पद पे हैं, तो आप दबा सकती हैं। और इससे सिर्फ यही साबित होता है कि आपकी आइडियोलॉजी वाले जब भी आबादी में, तादाद में ज़्यादा होंगे या फिर एक अथॉरिटी पे बैठे होंगे, तो ऐसे ही इसी तरीके से दबाने का काम करेंगे। और इसीलिए आपकी ज़रूरत हमें नहीं है इस देश में। मैं चाहता हूँ कि केरला में चाहे कोई मेरी वीडियो को डब करके, ट्रांसलेट करके, लिख के, जैसे भी इन लोगों तक पहुँचाए। अगर आप चाहते हैं इसको बंद करना, और मैं चाहता हूँ कि ये जो मैडम ने जो ऑर्डर निकाला है उसके खिलाफ में जो प्रोटेस्ट होना चाहिए, वो प्रोटेस्ट ऐसे होना चाहिए कि जब तक ये ऑर्डर वापस नहीं लिया जा सकता और जब तक सॉरी नहीं बोला जाए सरकार के द्वारा, केरल सरकार के द्वारा और इन मैडम के द्वारा, तब तक रोज Raksha Bandhan मने। medical कॉलेज का हर वो हिंदू एक दिन के लिए सब अपने आप को भाई बहन मान लो और सब Raksha Bandhan मनाओ। सब भाई भाई भी बांधे, बहन बहन भी बांधे, सब एक दूसरे को Raksha Bandhan मानो। और जब तक एक अपॉलोजी लेटर इशू ना हो जाए सरकार की तरफ से और इन मैडम की तरफ से स्पेसिफिकली, तब तक Raksha Bandhan मनाना बंद मत करना। अगर आप लोगों को लगता है कि अपनी, अपना जो सम्मान वापस लाने का कोई तरीका ये हो सकता है, पीसफुल प्रोटेस्ट हो सकता है, तो यही तरीका है, करिए। ये महिला कौन होती है, मैं अभी तक बहुत सम्मान से बात कर रहा हूँ, मुझे बहुत आग लगी हुई है, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है। गुस्सा सबसे ज़्यादा उन लोगों पे आ रहा है कि तीन दिन हो गए अभी तक कोई प्रोटेस्ट क्यों नहीं हुआ, तीन दिन तक लगातार राखियाँ क्यों नहीं बांधी गई।
अब ये डिसाइड करेंगे कि भारत की भूमि पे, धरती पे हिंदू अपना त्यौहार मनाए कि ना मनाए, और खुद हिजाब में आ रही है। औकात क्या है इसकी? आपने चढ़ा के रखा है, आपने cpi की सरकार को वहाँ पे रहने दिया। क्यों नहीं उत्तर प्रदेश में कोई घटना देखने को मिलती है? क्यों नहीं गुजरात में कोई ऐसी घटना देखने को मिलती है? मुझे नहीं पता अभी तक कितने लोगों की उंगली शेयर बटन पे पहुंची है कि नहीं, शेयर किया है कि नहीं।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, जाना चाहिए। पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।
आप मुझे बताइए कमेंट में कि कितने लोग शेयर करने वाले हैं, कितने लोग इस आवाज़ को उठाने वाले हैं, इस मुद्दे को उठाने वाले हैं। अगर आपने आज नहीं उठाया तो धीरे धीरे हर राज्य के हर किसी communist मेंबर को, communist पार्टी वाले को, हर किसी मुसलमान बड़े पद पे जो बैठा है वो अपनी पावर का मिसयूज़ करके हिंदुओं के साथ इस तरीके से ही हरकत करेगा। anti hindu एक्टिविटीज़ आपको लगभग हर राज्यों में देखने को मिलेगी, या तो आप सरकार बदलिए। खैर इस वीडियो में इतना ही। अगर आप चाहते हैं कि ये मैडम का दिया हुआ ऑर्डर वा-, वापस हो, जो खुद तो हिजाब पहन के बैठी है और दूसरे को उसका रिचुअल प्रैक्टिस करने से रोक रही है, जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी है, तो एक तो ये anti hindu हुआ, एंटी india हुआ, एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल हुआ या अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो भी बोल सकते हैं, और हिपोक्रेसी की तो सीमा ही पार कर दी। हिजाब पहन के दूसरे, दूसरे की रिलीजियस प्रैक्टिस को रोका जा रहा है। तो खुद तो हम फॉलो करेंगे, देख लो, क्योंकि हम पावर में हैं, लेकिन तुमको हम नहीं करने देंगे। खैर आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।